नौलेज हिंदी में को सस्क्राइब कीजिए और न्यू वीडियो का नोटिबी क्रिस्टन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए हेलो फ्रेंड नौलेज हिंदी में आपका स्वागत है और आज हम आपको गूगल डूडल पर लगाए गए अमर खियाम जी की जियोनी के बारे में जानकरी देने वाले हैं प्रसित फार्सी साहित्यकार गणितग्या और ज्योतिवित उमर खियाम का जन्म 18 माई 1948 को उत्री फूर फारस के निसाफुर सहर में हुआ था जो अब इरान में इस्तित है इनके पिता का नाम इब्राहिम खियाम नेसाफुरी था जो खेमा बनाने का काम किया करते थे गणितग्या उमर खियाम के द्वारा ही जैमितिय वीज गणितियक की इस्तापना की गई थी जिसके द्वारा हाइफरवोला तथा वृत जैसी जैमिती रचनाओं के द्वारा क्यूबिक समिकरन का हल करना भी संबो हुआ खगोल सास्त्री के रूप में इन्होंने सौरवर्ट्स की सुद्ध दूरी दसमलव के छे इस्तान तक प्राप की थी इसके आधार पर ही इन्होंने एक कलेंडर का अव्सकार भी किया जिसे इरानियों के द्वारा जलाली कलेंडर के नाम से जाना जाता था इस समय इरान में जिस कलेंडर का उप्योग किया जाता है वहो जलाली कलेंडर का ही एक प्रतिरूप है उमर खयाम के योगदान से ही इसलामिक जोतिसी को एक नई पहचान मिल सकी इन्होंने इरानी सुल्दान मालिक साहक का पत्रा तारिक ए मालिक साही में सुधार किया और जलाली समवत का आरम किया इनके द्वारा लिखी गई रुबाईयों जो चार पंक्तियों की एक कविता थी को अंग्रेजी कवी एडवर्ड फिजरॉल के द्वारा विज्व इस्तरिय पहचान बनाने में महत्वपून योगदान रहा और अस्ट्रिय की राजधानी वियना में इस्तित संयुक्त्रास्टे संग के कारेले में उमर खियाम की प्रतिमा इस्तापित की गई है 18 मई 2019 को उमर खियाम का 971 जनम दिन मनाया जाएगा उमर खियाम की मिर्तिव 4 दिसंबर 1131 को 83 वर्ष की उमर में निसापुर खोरासन वर्तमान समयम इरान में इस्तित्ह में हुई थी